और दवा के बाद, दर्द की बाद, पीड़ा की बाद, अफगानिस्तान में महिलाओं के आजादी पर तालिबान सरकार ने एक और चाबुक चलाया है नए तालिबानी फर्मान के तहद अब महिलाओं को सारवजनिक जगहों पर जुबान बंद रखने को कहा गया है याने के महिलाओं को पब्लिक प्लेस पर बोलना मना है और इसके साथ ही महिलाओं के लिए नया ड्रेस कोड लागू किया गया है इसमें घर से बाहर निकलने वाली महिलाओं का पूरा शरीर धका होना चाहिए उनके कपड़े पतले और छोटे नहीं होने चाहिए कानून तोड़ने वाली महिलाओं के लिए खौफ़नाक सजा का ऐलान भी कर दिया गया है तालिबान सरकार में महिलाओं की मुसीबत अपार कटर पंथी हकूमत में महिलाओं की आजादी पर एक और हमला कानून तोड़ने वाली महिलाओं पर बरसेगा तालिबान का चाबुक 15 अगस्ट 2021 यही वो तारीख थी जब लोक तंद्र के रास्ते पर दोड़ रहे अफगानिस्ता पलट हो गया तालिबान ने सत्ता पर खब्जा कर लिया और उसी दिन से अफगानिस्तान में महिलाओं के दूर दिन शुरू हो गए तालिबान सरकार ने अपने मुल्क में महिलाओं के आजादी पर एक और शिकंजा कस दिया ने कानून के तहट सारवजनिक जगहों पर महिलाओं के बोलने पर पाबंदी लगा दी गई है यानि कि अब महिलाओं पब्लिक मीटिंग में बोल नहीं पाएंगी, गा नहीं पाएंगी, स्कूलों में पढ़ा नहीं पाएंगी, नौकरी नहीं कर पाएंगी, अकेले कहीं जा भी नहीं पाएंगी और अदालतों में अपना पक्ष नहीं रख पाएंगी यानि कि अब की बार शर्या कानून के नाम पर महिलाओं के बोलने पर पावंदी लगा करके तालिबान सरकार ने अफगानिस्तानी महिलाओं की अभिवेक्ति की आजादी का गला पूरी तरह से घूट दिया है तालिबान सरकार ने सिर्फ महिलाओं की आवाज का ही गला नहीं घोटा भलती उनकी पहचान भी मिटा देने का इरादा कर चुकी है इसलिए तालिबानी हुकूमत ने नया फर्मान जारी किया है कि अब घर से बाहर निकलने वाली महिलाओं को अपना चेहरा ढख कर रखना होगा नय कानून में कहा गया है कि महिलाओं के लिए सारवजनिक स्थानों पर हर समय अपने शरीर को ढखना जरूरी है उनके कपड़े पतले और छोटे नहीं होने चाहिए यानि कपड़ों के भीतर उनका शरीर ज़लगना नहीं चाहिए कानून का पालन ना करने पर चेतावनी या फिर गिरफतारी जैसी सज़ा दी जाएगी तालिबानी हुकूमत में अफगानिस्तान की महिलाओं की कोई सुनवाई नहीं सारे हक पुरुशों को हैं महिलाओं को अपनी आबाज उठाने या विरोध करने का कोई हक नहीं सत्ता में आने के दस दिन बाद ही तालिबानी हुकूमत में वहां की नयाइक विवस्था को बदलना शुरू कर दिया जिसका सबसे बुरा असर महिलाओं की जिनदगी पर पड़ रहा है अफगानिस्तान की लोगतांत्रिक सरकारों में तलाख के जिन मामलों में फैसला हो चुका था अब उन्हें पल्टा जा रहा है तालिबान सरकार में नियुक्त हुए नय जज ओवर टाइम करके पिछले शासन के दौरान किये गए फैसलों को पलट रहे हैं तालिबान सरकार के एक बड़े अभियान के तहट अदालतों में आम लोगों को मुफ्त अपील के सुविधा दी गई है जिसकी वज़े से तलाख के 30 फीसदी केस की फैलें फिर से खोली गई है और एक के बाद एक उन सभी केसों के फैसलों को पलटा जा रहा है जिसमें जीत महिला की हुई थी इसी वज़े से वो महिलाएं जादा घबराई हुई हैं जो अपने पती से तलाख लेकर नर्ग के जिन्दगी से छुटकारा पा चुकी थी अब उन्हें जबरन अपने पूरुपती के साथ रहने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है